नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे लक्षमी प्राप्ती के सबसे शक्तिशाली उपाय के बारे में वैसे तो आपको यूट्यूब पर कई सारे हजारों वीडियोज मिल जाएंगे जिसमें आपको धन प्राप्ती लक्ष्मी प्राप्ती के बारे में उपाय बताए गए होंगे लेकिन आज कर ये जो उपाय है वो मैं आप सभी के लिए बहुत ही गहन अधेयन के बाद लाई हूँ तो आप इसे बहुत ही अच्छे से समझ लें 21 दिन तक आपको इस उपाय को करना होगा नियमित रूप से लेकिन आपको 3 दिन के अंदर ही इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा बहुत ही ध्यान से सुनिएगा क्योंकि हजारों रुपे खर्च करने के बावजूद कोई पंडित आपको ये उपाय आज तक नहीं बताया होगा तो ध्यान से सुनिएगा सबसे पहले आपको सुबह में जल्दी उठना है उठकर के आप इस नानादी कर लें और उसके बाद आपको एक कटोरी में मीठा दूद लेना है मीठा दूद मतलब कच्चे दूद में आप मिश्री शहद या फिर शक्कर इन तीनों में से कुछ भी थोड़ा सा मिला लीजिए अब कई लोग पूछेंगे कि क्या हम पका हुआ दूद ले सकते हैं तो जी नहीं किसी भी पूजा पाठ में हमेशा कच्चे दूद का ही प्रयोग किया जाता है पके हुए दूद का नहीं तो आप कटोरी में कोई भी मीठा दूद ले लीजिए कुछ भी मिला दीजिए अगवान पीपल देव से प्राथना करें कि हे पीपल देव मेरी जो समस्या है उसका समाधान करें मैं जितनी मेहनत करता हूं उसके हिसाब से मुझे धन प्राप्ति नहीं हो पाती है ऐसा हो जाता है कि महीने के लास्ट में मुझे करजा लेना पड़ जाता है तो मेरी समस्य का आप समाधान करें इसके बाद पीपल देव से प्रांथना करके अपने घर आ जाये और उसके बाद आप पहुँँ जाए हनुमान Możid में जाए आप सबीछण करें उसके बाद हनुमान जी के प्रांगգ में यानि की मंदिर में कोई ऐसी खाली जगह हो वहाँ जाएं और एक भारी पत्थर आप ले ले उस भारी पत्थर को हाथ में रखे हुए ही आप अपनी मनोकामना को बोलें आपकी जो भी मनोकामना है उसे बोलते हुए उस पत्थर को उस इस्थान पर किसी भी एकांत इस्थान पर रख दें और अपने घर आ जाएं ठीक है आपको ये काम शनिवार से शुरू करना है यानि कि शनिवार से ही आपको पीपल व्रक्ष में उस मीठे दूध को अर्पित करना है और शनिवार के दिन ही आप मंदिर में जाए हनुमान जी के मंदिर में जाके अपनी प्रार्थना का वो पत्थर रख दे उसके बाद नियमित रूप से 21 दिन तक आपको इस काम को करना है यानि कि पत्थर आपको सिर्फ एक दिन रखना है पहले दिन लेकिन आपको हनुमान जी के दर्शन 21 दिन तक नियमित रूप से करना है और पीपल देव को जो मीठा दूद है वो भी आपको नियमित रूप से 21 दिन तक चड़ाना है और 21 तो छोड़िए तीन दिन के अंदर आपको उसका रिजल्ट दिखना शुरू हो जाएगा और 21 दिन तक आप इस चीज का ध्यान रखें कि वो जो पत्थर है वो कोई भी वहां से हटाए ना जब भी आप दर्शन करने जाए तो अपने पत्थर को एक बार देखने उसके बाद जब आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाए तो आपको क्या करना होगा उस पत्थर के बराबर आप अनुभाव या फिर अनुमान लगा लिजे कि ये पत्थर कितने का होगा कितने किलो का है पांच किलो का है साथ किलो का है एक अनुभाव के आधार पर आपको जाकर उसे तौल करें प्रसाद स्वरूप और उसके बाद उसे सभी में वित्रण कर दें उस प्रसाद को स्वयम भी ग्रहन करें परिवाद जनों को भी दें और सब के साथ उसे वित्रण कर दें पांच किलो है साथ किलो है जितनी आपकी श्रद्धा अनुसार ही आप उस पत्थर के वजन को र मीठा दूद पीपल के व्रक्ष को अर्पित करें और जो हनुमान जी महराज है उनके आपको रोज दर्शन करने होंगे आप चाहें तो उनके सामने एक सरसों के तेल का दिया या फिर घी का दिया भी रोज प्रच्वलित कर सकते हैं अन्यथा अगर आप दर्शन मात्र भी कर लेते हैं तो आपकी मनोकामना पौन हो जाएगी दोस्तों मेरे कहने पर एक बार आप इस उपाय को अवश्य करें क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा असरदार उपाय है मेरी आपसे प्राथना है कि उसे आप अवश्य करें आपकी तीन से साथ दिन के अंदर मनोकामना पौन होगी मेरी स्वयम हुई है मेरी जो भी मनोकामना थी वो मैंने पौन की हुई है इसलिए मैं आपको उसी आधार पर कह रही हूँ क्योंकि कोई भी चीज अगर मैं आप सभी के लिए लेकर आती हूँ तो पहले स्वयम उसे करके देखती हूँ उसके बाद ही मैं आप सभी के सामने उसे प्रस्तुत करती हूँ यकीन मानिये दोस्तों आपके धन प्राप्ती के जो भी मार्ग बंध हो चुके हैं वो खुल जाएंगे बंध ताले की चाबी के समान है ये एक कुझी है अगर आपके हाथ लग गई है आपका कोई भी काम बन गया है तो दूसरे किसी मनोकामना के लिए भी आप इस उपाय को काम में ले सकते हैं और इस उपाय को अपने परिजन के साथ शेयर जरूर कीजेगा ताकि हर कोई इसका पून रूप से लाप्राप्त कर सके अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा मालक्षमी को प्रसन्य करने का सबसे आसान उपाय है ये मिलते हैं अगले वीडियो में जै श्री राम, जै हनुमान, सीता राम, राधे शाम